वही छोटा सा चैप्टर है और जल्दी से निपटा लेते हैं। एक चैप्टर ऑलमोस्ट रोज़ाना कर ही रहे हैं हम। आइडिया ये है कि भैया फटाफट से एप्लीकेशन डाउनलोड करके आज इसके एम लगा लेना, रिवीजन हम कर लेते हैं, है ना। और <clears throat> ज़्यादा बड़ा चैप्टर तो है नहीं, छोटा सा ही। तो बायोटेक्नोलॉजी की जितनी भी बातें हमने सीखी हैं उसके आम ज़िंदगी में कहाँ कहाँ पर उसके एप्लीकेशन होंगे वो हमें देखना है कि वो थेरेप्यूटिक्स में, किसी डिजीज़ के डायग्नोस्टिक्स में, जेनेटिकली मॉडिफाइड एनिमल और क्रॉप्स में, खाना बनाने के लिए, बायोरेमिडिएशन के लिए या वेस्ट ट्रीटमेंट के लिए और एनर्जी प्रोडक्शन के लिए। तो वेस्ट ट्रीटमेंट में ही बायोरेमिडिएशन आ जाएगा, मतलब कि ऐसे जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म बनाना जो तेल खा जाते होंगे या ऐसे जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म जो पॉल्यूशन को कम करते होंगे, तो वो बायोरेमिडिएशन में आ जाएगा। इसके अलावा क्रिटिकल रिसर्च एरिया बायोटेक्नोलॉजी के क्या क्या तीन मेन पॉइंट दिए हुए हैं। पहला, प्रोवाइडिंग द बेस्ट कैटलिस्ट, कि भाई आप जानते हैं कि भाई आप अल्टीमेटली क्या करते हैं, आप एक जीन उठाते हैं और एक बैक्टीरिया में डालते हैं, उसे बोलते हैं कि बना प्रोटीन बना, तो आप उससे जो प्रोटीन बनवा रहे हैं वो प्योर एंजाइम बनवा सकते हैं जो कहीं भी एग्जिस्ट कर सकता है। Creating optimal condition through engineering for catalyst to act, कि ऐसी सिचुएशंस क्रिएट करे जा सकती हैं भाई जो आप बनवा रहे हैं चीज़, वो उस किसी भी चीज़ को काम करने के लिए आइडेंटिकल, मतलब बहुत सही मात्रा में उसका पीएच, उसका टेम्परेचर, ये सारी चीज़ें मेंटेन करनी पड़ेंगी आपको। डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजी, जिसके अंदर में आपने जैसा कि किसी बैक्टीरिया के अंदर में आपने इंसुलिन प्रोटीन बना तो लिया है, लेकिन इंसुलिन प्रोटीन को बॉटल में बेचना है तो उसका सफ़र एक, एक बैक्टीरिया के अंदर इंसुलिन प्रोटीन से लेकर के उसको जब आप बैक्टीरिया को तोड़ेंगे, फोड़ेंगे, उसमें से इंसुलिन निकालेंगे, उसको सेपरेट करेंगे, प्यूरिफाई करेंगे, बॉटल में डालेंगे, वो प्रोसेस कहलाता है आपका डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग। और बायोटेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशन इन एग्रीकल्चर, अलग अलग फील्ड पकड़ता रहेगा ये और वो आपको इसके बारे में बताता रहेगा। तीन ऑप्शन दे रहा है इसके अंदर में main, agrochemical based agriculture, okay देखेंगे क्या क्या है। पहला है एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर और ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर। ऊपर वाला एग्रोकेमिकल में आप वो डाल सकते हैं सीधा सीधा कि भैया कि भाई तीन तरीके हैं, एक तो इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक और जेनेटिकली मॉडिफाइड। एग्रोकेमिकल के अंदर में आप इसको इनऑर्गेनिक मान लो कि भाई यूरिया का इस्तेमाल कर लेते हैं और पेस्टिसाइड्स और ये सारी चीज़ें जो हैं वो एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर में आ जाएगा, जो कि सबसे ज़्यादा हमने इस्तेमाल किया था ग्रीन रेवोल्यूशन के टाइम पर, उससे हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ हुआ था।
फिर उसके बाद है ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर, जिसके अंदर में हम इनऑर्गेनिक चीज़ों का फ़ायदा, इनऑर्गेनिक चीज़ों का इस्तेमाल न करके घर के अंदर में ही जो चीज़ें मिल जाती हैं उन्हीं से खाद वाद बनाई, वर्मी कंपोस्ट वगैरह जो होता है वो, कि घर का खाना वाना बच गया है तो उसी का इस्तेमाल करके उसी में वर्म वगैरह डाल करके उसी से कंपोस्ट वगैरह बना लिया गया है। और तीसरा है जेनेटिकली इंजीनियर्ड क्रॉप, मतलब कि आपने रादर के आप कुछ और चीज़ों का इस्तेमाल करें, आपने अपना आपने अपना भाई आपको अपने खेतों के अंदर में जो खरपतवार है, वीड है, उसको मारने के लिए कुछ पेस्टिसाइड वगैरह का इस्तेमाल करना पड़ता था, लेकिन अब आपने जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म ही ऐसा बना दिया है कि कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता उसके पास कोई वीड उगे ना उगे, वो अपने आप ही वीड को मार देगी जो हमारी फसल है। ग्रीन रिवॉल्यूशन के दौरान हमने अपनी जो फूड क्वांटिटी थी उसको ट्रिपल कर दिया था, एक पर्टिकुलर एरिया से जो खाने की पैदावार है उसको तीन गुना कर दिया था हमने। लेकिन जाहिर सी बात है कि भाई पॉपुलेशन तो बढ़ती चली जाएगी, लेकिन उसके लिए फिर हमें कुछ जो पॉपुलेशन है उसके खाने का बंदोबस्त तो करना ही पड़ेगा। तो अभी जो है हम दो चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देते हैं कि भैया एग्रोकेमिकल का यूज़ कैसे किया जाए और उसका बेटर मैनेजमेंट कैसा हो। इन दोनों के कॉम्बिनेशन से ही ग्रीन रिवॉल्यूशन हुआ था और इन्हीं दोनों के कॉम्बिनेशन को अभी भी मोटा माटी सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इतना जो लिखा हुआ है, लिखा हुआ है कि traditional methods are labour intensive, expensive and long term में आपकी जो धरती की उर्वरा क्षमता है वो ख़राब कर सकता है, जैसा कि हमें अब नज़र में आ रहा है। देखो भाई, उस वक्त पे ग्रीन रिवॉल्यूशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, लोग मर रहे थे, लेकिन अब धीरे धीरे जैसे हमने कोप अप कर लिया है, हम धीरे धीरे अपनी धरती की, लेकिन क्या है कि आप यूरिया वगैरह डालेंगे, ध्यान नहीं देंगे कि धरती का ऑर्गेनिक कंटेंट ख़त्म होता चला जा रहा है, तो फिर वो गलत बात है। और जो कि आप आपने सुना होगा एक मुहिम चल रही है सेव द सॉइल करके, तो वो बहुत अच्छी मुहिम है, वो लॉजिकल है कि भाई वाकई में throughout the world organic content soil का जो है वो कम हो रहा है, उसका डायरेक्ट प्रभाव, उसका इनडायरेक्ट प्रभाव जो है वो हमारे ऊपर नज़र आएगा। तो हम क्या कर सकते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये इसका एक पॉसिबल सॉल्यूशन है जिसमें हम genetically modified plant, bacteria, fungus, animals का इस्तेमाल करेंगे, जिससे कि हम क्या-क्या किया जा सकता है। पांच एग्जाम्पल दिए हुए आपको कि आप उनको जो है एबायोटिक स्ट्रेस जैसे कोल्ड, ड्राउट, सॉल्ट, हीट, इन सबसे अब जानते हैं आपके हीट वेव्स आती हैं और हीट वेव्स के अंदर में फसलें बर्बाद हो जाती हैं, या फिर फसल पानी किसी किसी साल में बारिश कम पड़ती है तो सूखा पड़ जाता है जिसकी वजह से फसलें नष्ट हो जाती हैं। तो अगर हम उसको थोड़ा भी एबायोटिक स्ट्रेस से टॉलरेंट बना सकें कि भाई उसको ज़्यादा फ़र्क ना पड़े इन चीज़ों का, वो अपनी पैदावार जितना देता था उतना ही देता रहे जो हमारा हमारा जो क्रॉप है, किया जा सकता है जेनेटिकली मॉडिफिकेशन से। केमिकल पेस्टिसाइड वगैरह पे हम बहुत ज़्यादा रिलाई करते हैं, खर्चा होता है और एनवायरनमेंट के लिए भी उतना सही नहीं है क्योंकि एक्स्ट्रा अमाउंट नदी में जाता है तो फिर वो बायोमैग्निफिकेशन हो जाता है उसका। तो केमिकल पेस्टिसाइड जो है वो आपके क्या होंगे, उन पे हम डिपेंड कम रहेंगे। रिड्यूस्ड पोस्ट हार्वेस्ट लॉस, याद कीजिए वही जो गेहूँ बहुत दस हज़ार आठ हज़ार साल पहले उगाया जाता था, वो गेहूँ आठ नौ फीट लंबा होता था और उसके अंदर में जब आप फसल काटते थे तो उसके अंदर में फसल के बाद वाला जो लॉस है वो बहुत ज़्यादा हुआ करता था। आपका दाना, जो दाल का दाना हो, चाहे चावल का दाना हो, चाहे आपका गेहूँ का दाना हो, अगर आपका दाना थोड़ा ठीक तरीके से चिपका हुआ नहीं है आपके मेन जो डंडी होता है, मेन जो स्टेम होता है उस पर, तो आप बस उसे छुएंगे और दाना गिर जाएगा, तो फिर उसकी वजह से हार्वेस्ट का लॉस काफ़ी ज़्यादा होगा। तो आप चाहते हैं कि वो उस पर इतनी जल्दी न गिरे। Increase efficiency of mineral usage, हर एक प्लांट की क्षमता होती है कि उसके नीचे वाली ज़मीन से वो कितने आसानी और किस तरीके से मिनरल को ले पाएगा। तो मिनरल तो अवेलेबल है सॉइल में, लेकिन ये क्या प्लांट में कुव्वत है उसे लेने की, तो वो भी देखा जाना बड़ा ज़रूरी है। न्यूट्रिशनल क्वालिटी को एनहेंस कर देना बायो जो आपका जिसके अंदर में आप विटामिन ए बढ़ा देते हैं, विटामिन ई बढ़ा देते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड, ठीक है। टेलर मेड हम खुद बनाते हैं plant to supply starches fuel to pharmaceutical, मतलब ये इसके एडिशनल ऊपर जो हमने यूजेस देखे उसके एडिशनल यूजेस क्या हैं कि अपनी मर्ज़ी का प्लांट बना पाना, स्टार्चेस, फ्यूल और फार्मास्यूटिकल वगैरह के अंदर में इसका इस्तेमाल कर पाना। एक बहुत ज़्यादा सबसे कॉमन एग्जांपल जेनेटिकली मॉडिफाइड का जो सबसे मतलब पोस्टर बॉय एग्जांपल है वो है बीटी कॉटन। कि हमने क्या किया कि भैया क्योंकि हमारे प्लांट पे बहुत ज़्यादा पेस्ट लग रहे थे और हम क्या किया करते थे, बीटी टॉक्सिन के स्पोर वगैरह बना करके छिड़का करते थे, तो फिर वहाँ से लगाया गया दिमाग कि क्यों ना बीटी जो बैसिलस थुरिंजेनेसिस करके बैक्टीरिया है उसका जो टॉक्सिन है उसका जीन उठा लिया जाए और वो जीन ही प्लांट के अंदर में डाल दिया जाए, तो हमें ऊपर से बीटी टॉक्सिन के स्पोर्स वगैरह छिड़कने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, पेड़ खुद ब खुद अपने आप में एक बायोपेस्टिसाइड बन जाएगा। और वही हमने किया, बीटी कॉटन उसी का एग्जाम्पल है जिसके अंदर में हम जो प्लांट है वो खुद ब खुद एक प्ला एक प्रोटीन बनाता है जो कि काफ़ी सारे इंसेक्ट से, लेपिडोप्टेरन उनके एग्जाम्पल, कोलियोप्टेरन उनके एग्जाम्पल, डाइप्टेरन उनके एग्जाम्पल, तो अलग अलग इंसेक्ट से हमारे प्लांट को बना बचाता है। कैसे कि भैया बीटी को बैसिलस थुरिनजेनेसिस एक प्रोटीन बनाता है, बना, बनाता है, तो वही प्रोटीन का डीएनए उठा के हमने प्लांट में डाल दिया है, तो अब प्लांट वो वाला प्रोटीन बनाने लगा है बीटी टॉक्सिन वाला। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि हमारे अंदर में इसका कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं, हमारे अंदर में वो इनएक्टिव रहता है, लेकिन जैसे ही कौन खाएगा उसको, कोई पर्टिकुलर ये इंसेक्ट खाएगा तो उसके पेट में जाकर के एल्कलाइन पीएच की वजह से, अम, जो सॉल्युबलाइज द क्रिस्टल, वहाँ पे क्रिस्टल सॉल्युबलाइज हो जाएंगे, उसकी जो मिड गट की एपिथेलियल सेल है उसको परफोरेट कर देंगे, फोड़ देंगे, और उसमें व्यक्ति जो है वो जो भी पेस्ट है वो मर जाएगा इस तरीके से। हम्म, तो यही लिखा है आपका कि किस तरीके से पोर क्रिएट हो जाते हैं, सेल स्वेल हो जाती है, लाइसिस, और इवेंचुअली उसकी डेथ हो जाएगी। बीटी कॉट, ये देखिए ये जो है बेकार है, ये बिल्कुल सही है, ये अफेक्टेड है, ये सही है। बीटी टॉक्सिन जीन जो है वो इनकॉर्पोरेट कर दिया गया क्रॉप के अंदर में, और बीटी आर जिस जीन की हम बात कर रहे हैं वो जीन है क्राई वन ए सी और क्राई वन ए वी। तो जीन हो गया ये, ये जीन बनाएगा बीटी टॉक्सिन। अलग-अलग पेड़ों में हमने अलग-अलग वैरायटीज़ बनाई हुई हैं कि हमने किसी में क्राई वन ए सी वाला जीन डाल दिया है, किसी में हमने क्राई वन ए बी वाला जीन डाल दिया है। जिस जगह पर जिस तरीके का पेस्ट हमारे कॉटन के प्लांट को परेशान कर रहा था उसी ही तरीके का जीन हम डाल देते हैं कि भाई मेरे खेतों में कॉर्न बोरर है वो ज़्यादा परेशान करता है, तो मैं कौन सा बीटी कॉटन इस्तेमाल करूं जिसमें क्राई वन ए बी वाला जीन पड़ा हुआ हो। किसी के खेतों में बॉल वॉर्म परेशान करता है तो वो ये वाला बीटी कॉटन का इस्तेमाल किए करे जिसमें ये वाला जीन पड़ा हुआ है cry, cry two A B. Pest resistance resistant plant. भाई एक पैरासाइट है, नीमेटोड है। ये नीमेटोड का नाम है मेलोडिगाइन इनकॉग्निटा। इनकॉग्निशिया यहाँ लिखा हुआ है, बट अगर आप नेट पे डालेंगे तो इनकॉग्निटा ही दिखाता है। तो एक नीमेटोड है जो कि एक पैरासाइट है जो कि, अ, तंबाकू के प्लांट के रूट के अंदर में जाकर के उसको परेशान करता है और इससे तंबाकू की जो पैदावार है वो बड़ी कम हो जाती है। भाई जाहिर सी बात है और भी प्लांट पे अफेक्ट करता होगा, यहाँ तंबाकू का एग्जाम्पल दिया हुआ है।
अब क्या है कि एक तरीका है आरएनए इंटरफेरेंस जिसके ज़रिए, अब ये जो आरएनए इंटरफेरेंस है ना, ये केवल और केवल यहाँ काम नहीं आएगा कि तंबाकू वाले प्लांट में काम आ गया, ये हर सेल हमारे अंदर में भी हो रहा है। आरएनए इंटरफेरेंस एक तरीका है यूकैरियोटिक सेल का, ध्यान से सुनिए, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म का एक तरीका है जिसके जैसे याद कीजिए प्रोकैरियोटिक सेल के पास रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस होते हैं ना उसके पास अपने डिफेंस मैकेनिज्म के लिए, वैसे ही यूकैरियोटिक सेल्स के पास आरएनए इंटरफेरेंस होता है अपने सेल्यूलर डिफेंस के लिए। ओके, क्या होता है आरएनए इंटरफेरेंस के अंदर में? साइलेंसिंग होती है जी। अच्छा कैसे? भाई कोई भी एमआरएनए जो अपने आप को एक्सप्रेस करना चाहता है, जो अब वो एमआरएनए जो अपने आप का प्रोटीन बनाना चाहता है, उसे क्या कर दिया जाता है? उसे साइलेंस कर दिया जाता है। कैसे करेंगे उसे साइलेंस? उस एमआरएनए का डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनवा दो। मतलब आरएनए जो होता है वो सिंगल स्ट्रैंडेड होता है, अगर इसका कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए इसके सामने ही लगा दिया जाए तो वो क्या हो जाएगा? डबल स्ट्रैंडेड बन जाएगा, फिर अपने आप को ट्रांसलेट नहीं कर पाएगा, प्रिवेंशन इन ट्रांसलेशन हो जाएगा। अब ये जो कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए है ये आ आएगा कहाँ से? ये आ, आ सकता है वायरस से आ सकता है, हमारे खुद के जीनोम में आ सकता है। हमारे जीनोम के अंदर में कुछ जीनोम के टुकड़े ऐसे होते हैं, कुछ डीएनए के टुकड़े ऐसे होते हैं जो एक जगह से दूसरी जगह कुदाई मार सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह कूद सकते हैं, उनको कहा जाता है ट्रांसपोजोन। तो यहाँ से वो कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए आ सकता है जो हमारे एमआरएनए को साइलेंस कर देगा, और जिस प्रोसेस को कहते हैं आरएनए इंटरफेरेंस। अब हमने क्या किया, अब हमने नीमेटोड वाले जीन उठाए और उनको उठा करके प्लांट में डलवा दिया। अब भाई डलवाना इतना आसान तो है नहीं कि हाथ से उठाया और प्लांट में डलवा दिया। तो हम क्या इस्तेमाल करते हैं, हम एक वेक्टर का इस्तेमाल करते हैं। भाई प्लाज्मिड वेक्टर है डेंगू के लिए, भाई आपका जो मच्छर है वो वेक्टर है, तो मच्छर के ज़रिए डेंगू का वायरस एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है। तो हम नीमेटोड वाले जो जीन हैं वो प्लांट के अंदर में एक वेक्टर के ज़रिए भिजवाएंगे और उस वेक्टर का नाम है एग्रोबैक्टीरियम। ओके, अब इससे होगा यूं कि प्लांट के पास ये ताकत आ गई है कि वो क्या क्रिएट कर सकता है, वो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना सकता है। किसका? अम, वो बना सकता है जो, अ, भाई इधर से नीमेटोड ने अपना आरएनए बना दिया और इधर सामने से प्लांट ने उस नीमेटोड के आरएनए का कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए बना दिया। तो क्या हो जाएगा कि नीमेटोड का आरएनए साइलेंस हो जाएगा, साइलेंट हो जाएगा, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन के, तो एंटीसेंस आरएनए बन जाएगा। उसकी वजह से क्या होगा, दोनों आरएनए एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं तो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन जाएगा और फिर आरएनए इंटरफेरेंस हो गया। ये बड़ा ही सस्ता वर्जन है आरएनए इंटरफेरेंस का। आरएनए इंटरफेरेंस की और भी ज़्यादा डिटेल आपको पढ़नी है अपने बैचलर्स में जाकर के, चाहे वो बारबरा बैकलिन मैक्लिनटॉक का ट्रांसपोजोन हो, रेट्रो ट्रांसपोजोन हो, लेकिन चूंकि हम कर रहे हैं अभी रिवीजन, तो बस पहले इस बात पे ध्यान दीजिए कि भाई यहाँ से एनसीईआरटी की लाइन से कोई कोई आइडिया न छूटे और एनसीईआरटी की लाइन का कोई एमसीक्यू न छूटे। तो parasite could not survive in the transgenic host expressing specific interfering RNA, क्योंकि होस्ट एक स्पेसिफिक इंटरफियर करने वाला आरएनए बना रहा है। ये आरएनए नीमेटोड के आरएनए के सामने जाके चिपक जाता है और नीमेटोड को अपने आरएनए के प्रोटीन बनाने में तकलीफ होती है, जिसकी वजह से प्लांट बच जाता है। बायोटेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशन मेडिसिन में क्या है भाई, हर डिपार्टमेंट में आप बायोटेक्नोलॉजी के एप्लीकेशंस देखेंगे। हेल्थ केयर इंडस्ट्री में तो खास करके आपने देखना है, पूरा का पूरा कोविड केवल और केवल बायोटेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशन पर ही निकला है। हम बहुत ही ज़्यादा मास प्रोडक्शन कर सकते हैं सेफ और इफेक्टिव थेरेप्यूटिक ड्रग्स का। Recombinant therapeutics do not induce unwanted immunological response, मतलब इसका सबसे कॉमन एग्जांपल इंसुलिन ही तो है। इंसुलिन जो है वो आपने रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से बनवाया है और वो किसी भी तरीके का अनवांटेड इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स शो नहीं करता, मतलब एलर्जी नहीं करेगा। याद कीजिए कि जो इंसुलिन है पहले ज़माने में पैनक्रियाज कैटल का, पिग का, इनका लेकर के उसे निचोड़ के उसे प्यूरिफाई करके चुन्नू सा इंसुलिन बनता था और वो भी रिएक्शन कर जाता था। तो हमने एक नया तरीका निकाला कि भैया वही इंसुलिन का जो जीन है बैक्टीरिया में डाल देते हैं, बैक्टीरिया हमारे लिए प्रोटीन बनवा देगा, और वही हुआ। आज की तारीख में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में तीस रिकॉम्बिनेंट थेरेप्यूटिक्स और वर्ल्ड ह्यूमन यूज़ के लिए अवेलेबल है। इंडिया में बारह अवेलेबल है, मतलब अब अब तो इससे खैर ज़्यादा ही अवेलेबल है, बट ठीक है, एनसीईआरटी का डेटा है। जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन जो अभी अभी हमने बात की वही हुआ कि भाई आप क्या करें कि बैक्टीरिया लीजिए, बैक्टीरिया के अंदर में आप ह्यूमन के इंसुलिन का डीएनए डाल दीजिए, तो अब वो इजीली ग्रो भी हो जाएगा और बहुत ज़्यादा लार्ज क्वांटिटी में हमारे पास इंसुलिन बन भी जाएगा। आप जानते हैं कि इंसुलिन जो है वो डायबिटीज़ के पेशेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक ज़माने में पेनक्रियाज से डायरेक्टली बस निकाला जाता था, कैटल और पिग्स के पेनक्रियाज से निकाला जाता था। तो इंसुलिन जो कि आपका किसका बना होता है उसके अंदर में इस तरीके का होता है इंसुलिन। देखिए कि इसको कहते हैं प्रो इंसुलिन, जिसमें chain A, chain B, chain C होती है। और चेन सी जब कट जाती है, आप जानते हैं कि भैया कुछ हार्मोन्स, कुछ प्रोटीन किस फॉर्म में होते हैं, कुछ हार्मोन और कुछ प्रोटीन जो है वो आपके प्रो फॉर्म में होते हैं, मतलब वो एक्टिव नहीं है। चाहे आपका प्रोजेस्टेरॉन हो, जैसे कि <clears throat> अरे वाह <laughs> क्या गलत एग्जांपल लिया, प्रोजेस्टेरॉन एक्टिव है भाई, <laughs> मैं प्रो शब्द लेकर के कुछ भी नहीं लपेटा जा सकता इसे। प्रिमिटिव <clears throat> प्रो मतलब कि वहाँ प्रोजेस्टेरॉन का मतलब होता है जेस्टेशन से पहले।
तो प्रोथ्रोम्बिन ज़्यादा बेटर एग्जांपल है, प्रोथ्रोम्बिन से थ्रोम्बिन बनता है तो उसी तरीके से प्रो इंसुलिन से इंसुलिन आपका बन जाएगा। तो ए और बी जो है वो डाइसल्फाइड लिंकेज से आपका बॉन्ड होता है, सी वाले को काट के हटा दिया जाता है बाद में। तो इंसुलिन होता है ए और बी डाइसल्फाइड ब्रिजेस से लगा होता है, जैसे प्रो हार्मोन होते हैं वो एक्टिव हार्मोन में बदल जाते हैं और सी वाले पेप्टाइड को आपको काट के हटाना है। एलाई लिली एलाई लिली कंपनी ने 1983 में दो अलग अलग बैक्टीरिया के अंदर में चेन ए बनवा ली, दूसरे बैक्टीरिया में चेन बी बनवा ली और दोनों को डाइसल्फाइड लिंकेज से जोड़ दिया और फिर बोतल में डाल के बेच दिया। जीन थेरेपी की बात करते हैं, आइए जीन थेरेपी के अंदर में देखिए कुछ बच्चे होते हैं जो जन्मजात रूप से जिनके कुछ जीन्स में तकलीफ हो सकती है, उनका जेनेटिक सीक्वेंस थोड़ा सा अलग हो सकता है, जिसकी वजह से प्रोटीन या तो नहीं बन रहा है या प्रोटीन डिफॉर्म्ड बन रहा है या एंजाइम ठीक नहीं बन रहा है, जिसकी वजह से बच्चे को कुछ फीनोटाइप आने लगते हैं। तो जीन थेरेपी में हम क्या करते हैं कि हम जो करेक्शन करते हैं उस डीएनए में सीक्वेंस में करेक्शन करते हैं जिससे बच्चे के पास उस जीन की सही कॉपी पहुँच सके। हम जो जेनेटिक डिफेक्ट है वो पता करते हैं और बच्चे के पास सही correction of genetic defect involves delivery of a normal gene, कि नॉर्मल जीन उसके पास पहुंचा दिया जाए ताकि वो नॉर्मल प्रोटीन बन पाए और बच्चे को उसके सिम्टम्स से निजात मिल सके। ये काम व्यक्ति विशेष में भी किया जा सकता है, इंडिविजुअल में भी किया जा सकता है और क्या नाम है, एम्ब्रियो के अंदर में भी किया जा सकता है। और फर्स्ट क्लिनिकल जीन थेरेपी जो है 1990 के अंदर में एक चार साल की बच्ची पर किया गया था। और अभी भी वो बच्ची बस पैंतीस छत्तीस साल की होगी। वो व्यक्ति को एड ये एडीए की डेफिशिएंसी थी, एडेनोसिन डीएमिनेज की डेफिशिएंसी थी। तो वहाँ क्या किया गया, deletion of the gene for adenosine deaminase के इस पर्टिकुलर डिसऑर्डर के अंदर में आपका जो एंजाइम होता है एडेनोसिन डीएमिनेज, ये ठीक से नहीं बन पाता है। अब ये कैसे किया जाता है, क्योर कैसे किया गया, बोन मैरो के ट्रांसप्लांटेशन से। उस बच्ची में क्या किया गया, ध्यान से सुनिएगा। उस बच्ची में ये किया गया कि उस बच्ची का सबसे पहले बोन मैरो निकाला गया, बोन मैरो में से बच्चे का ब्लड निकाला गया, मतलब ब्लड या बोन मैरो, और उसके अंदर में आपने उन ब्लड के अंदर में से आपने छान के डब्ल्यूबीसी निकाल ली और उन डब्ल्यूबीसी के अंदर में आपने फंक्शनल कॉपी डाली है एडेनोसिन डीएमिनेज की और फिर उसको वापस से बच्ची के शरीर के अंदर में डाल दिया है। अब बच्चा सही सही प्रोटीन बना तो लेगा लेकिन कुछ साल बना पाएगा, अब उसको दोबारा से ये प्रोसेस बार बार करवाना पड़ेगा, इसलिए ठीक है। लेकिन अगर आप ये काम एम्ब्रियो की स्टेज पे करने की क्षमता रखते हैं तो वो आप परमानेंटली उसको क्योर कर पाएंगे। यहाँ वाला केस जो 1990 के अंदर में हुआ था वो कम्प्लीटली क्योर नहीं था।
रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी बायोटेक्नोलॉजी का जो इस्तेमाल है मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में किया जा सकता है। किसी भी चीज़ का इलाज इस चीज़ पे डिपेंड कर रहा एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि वो आप कितना जल्दी उसको डिड्यूस कर पा रहे हैं, डायग्नोस कर पा रहे हैं। तो अर्ली डायग्नोसिस है कि भाई कन्वेंशनल मेथड में जब तक आप करेंगे सीरम, आप उसका ब्लड टेस्ट करेंगे, यूरिन एनालिसिस करेंगे, तब तक काफ़ी देर हो चुकी होगी। तो बेटर है कि अगर आप जल्दी कर पाएँ तो अर्ली डिटेक्शन के लिए जो दो तीन चीज़ें हमें पढ़नी है इस इस चैप्टर में, वो है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, पीसीआर की मशीन और एलाइजा। जैसे रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से इस तरीके के एंजाइम बनाए जा सकते हैं जिसका के इस्तेमाल आप करेंगे एलाइजा वगैरह के अंदर में। पीसीआर वगैरह से आप जानते ही हैं कि जो कोरोना वायरस के लिए आप आरएनए को कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए बना करके फिर polymerase chain polymerase chain reaction से उसका डीएनए को एम्पलीफाई करा देते हैं। तो मतलब कि आपके शरीर के अंदर में कोई भी वायरस या बैक्टीरिया है, वो आप लेते हैं और उसको पीसीआर की मशीन में डाल करके एम्पलीफाई करवा देते हैं। और क्योंकि भाई देखिए एलाइजा वगैरह में क्या है, एलाइजा वगैरह के अंदर में तो फिर भी अगर आपके शरीर के अंदर में एंटीबॉडी बनना शुरू हो गई हैं या बहुत ज़्यादा मात्रा में वायरस या बैक्टीरिया का प्रोटीन हो गया है तभी पकड़ में आएगा। लेकिन पीसीआर के अंदर में कम भी है तब भी पकड़ में आ जाएगा क्योंकि हम उसका अमाउंट बढ़वा रहे हैं। Presence of pathogen is normally suspected when the pathogen has produced a disease and symptom, कि भैया जब सिम्टम आने लग रहे हैं तभी हमको लगता है कि हमको किसी ने डसा है <laughs> मतलब हमारे को किस, किसी का, हमारे अंदर किसी का इन्फेक्शन है। बहुत ज़्यादा कम कंसंट्रेशन हो तब भी हम उसको पीसीआर से उस बैक्टीरिया या उस बैक्टीरिया या उस वायरस के डीएनए को एम्पलीफाई करके पता कर सकते हैं। आपको सिम्टम आया भी नहीं होगा, उससे पहले पता चल जाएगा। इसका इस्तेमाल हम एड्स के पेशेंट्स के लिए, कैंसर के लिए, जेनेटिक डिसऑर्डर के लिए ये करना आम है। A single stranded DNA tagged अगर, हाँ, और क्या करा जा सकता है कि एक सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए या आरएनए ले लीजिए, उसके ऊपर रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल लगा दीजिए, तो ये उसको कहते हैं प्रोब। और इसको आप अपने डीएनए के अंदर में हाइब्रिडाइज करने की कोशिश करते हैं। मतलब ऐसा सोनो समझो कि आपका मतलब ले लिया शरीर का कोई चीक से ले लिया, फाड़ दिया, टेस्ट उस पर डाल दिया, प्लेट पे डाल दिया एक, और उसके ऊपर आपने ये ऊपर से ये प्रोब डाल दिया, तो प्रोब जो है वो जा कर के चिपक जाएगा किसी डीएनए से, और वहाँ जा कर के वो लाइट बना देगा ऑटो रेडियोग्राफी के भैया इसकी एक्सरे फिल्म बनाते हैं हम, मतलब ऑटो मतलब खुद ब खुद रेडियोग्राफी वहीं से सिग्नल दे रहा होगा आपको कि भाई यहाँ पे मैं जाके चिपक गया हूँ इससे, तो, तो इसका मतलब है कि जो भी चीज़ तुम ढूंढ रहे थे वो चीज़ वहाँ मौजूद है। अगर वहाँ पर कोई म्यूटेशन है तो फिर वो प्रोब चिप, चिपक नहीं पाएगा और वो फोटोग्राफिक फिल्म पे भी नहीं आएगा।
ELISA is based on the principle antigen antibody interaction कि भाई एंटीबॉडी और एंटीजन आपस में चिपक जाते हैं, ये प्रिंसिपल है एलाइजा का। हम क्या करते हैं, ऐसे एक प्लेट ले लेते हैं, उसके अंदर में नीचे एंटीजन को चिपका देते हैं, उसके ऊपर एंटीबॉडी को चिपका देते हैं, एंटीबॉडी जो है वो रंग दे देती है, कलर दे देती है, तो हमें पता चल जाता है कि यहाँ पर एंटीजन है कि नहीं है, by detecting antibody synthesized against pathogen. दो तरीके से एलाइजा किया जा सकता है। एक तो एलाइजा आप कर सकते हैं एंटीजन के प्रोटीन का, कि शरीर में वो पैथोजन का प्रोटीन मौजूद है कि नहीं है, और दूसरा भाई हमारा शरीर उस पैथोजन के खिलाफ एंटीबॉडी बनाएगा तो आप उस एंटीबॉडी को भी चेक कर सकते हैं। तो दो लेवल हैं, या तो बैक्टीरिया के प्रोटीन को चेक कर लीजिए या उस प्रोटीन को चेक कर लीजिए जिसे हम एंटीबॉडी कहते हैं, जो कि तभी बनेगा जब वो बैक्टीरिया हमारे को अटैक करेगा। ट्रांसजेनिक एनिमल्स तो जानते हैं आप कि भैया हम बनाए जा रहे हैं, कहीं से भी आपने डीएनए लिया और किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर में डाल दिया, चाहे rat, rabbit, pig, sheep, cow, fish, जो हम कर चुके हैं इन सबको, कहाँ कहाँ काम आ सकते हैं ये ट्रांसजेनिक एनिमल, नॉर्मल फिजियोलॉजी और डेवलपमेंट वगैरह की स्टडी करने के लिए, डिज़ाइन टू अलाउ स्टडी, कि भाई हम पता करना चाहते हैं कि जीन्स कैसे रेगुलेट हो रहे हैं, उनका नॉर्मल फंक्शन क्या है, कौन से फैक्टर इन्वॉल्व हैं। एग्जाम्पल दिया हुआ है कि स्टडिंग द बायोलॉजिकल इफेक्ट उनका पढ़ पता चल पाएगा। तो मतलब पढ़ाई के लिए, उनकी फिजियोलॉजी को समझने के लिए ट्रांसजेनिक एनिमल काम आ सकते हैं, नॉर्मल फिजियोलॉजी को समझने के लिए। अब है स्टडी ऑफ डिजीज़ की डिजीज़ को समझने के लिए कि भाई understanding how genes are contributing to the development of disease, कि भैया डिजीज़ के लिए कैसे उत्तरदायी हैं, अ, कोई पर्टिकुलर टाइप का, हम्म, हाँ बस ट्रांसजेनिक एनिमल से, जैसे कि हम आज की तारीख में ट्रांसजेनिक मॉडल्स का इस्तेमाल करते हैं cancer, cystic fibro fibrosis, rheumatoid arthritis और अल्जाइमर जैसी चीज़ों को और ज़्यादा अच्छे तरीके से स्टडी करने के लिए। तीसरा बायोलॉजिकल प्रोडक्ट, ये तो सबसे कॉमन है कि आपने इंसुलिन बनवाना हो, required to certain human disease के भाई प्रोडक्ट बनवा रहे हैं हम इसमें तो डायरेक्टली एंजाइम बनवाएंगे, प्रोटीन बनवाएंगे। Produce useful biological product can be created by introduction of portion. भाई वही है, सेम है, इसने एग्जाम्पल कुछ अलग दिए हैं बट वो इंसुलिन वाला ही एग्जाम्पल है कि हमने बैक्टीरिया में अपना इंसुलिन बनवा लिया। जैसे कि हमने alpha one anti trypsin protein जो है बैक्टीरिया के अंदर में बनवा लिया है, जो कि ह्यूमन के एम्फिसेमा में बड़ी हेल्प करता है। या फिनाइल कीटोनूरिया या सिस्टिक फाइब्रोसिस के लिए भी यही चीज़ें की जा रही हैं, अटेम्प्ट की जा रही हैं। उन्नीस सौ सत्तानवे के अंदर में रोज़ी नाम की हमने पहली ट्रांसजेनिक काउ बनाई थी। इसके दूध के अंदर में इंसानों वाला प्रोटीन मिल रहा था, ह्यूमन वाला जो प्रोटीन है उसका हमने जीन डाल दिया था तो वो मिल रहा था, उसका नाम है ह्यूमन अल्फा लैक्टोएल्ब्यूमिन। और इसके अंदर में जो प्रोटीन था वो ढाई ग्राम प्रति लीटर था तकरीबन तकरीबन। वैक्सीनेशन की सेफ्टी के लिए कि भाई आप पहले इंसानों पे तो डायरेक्ट लगा करके नहीं देखेंगे, आप ऐसे मॉडल ऑर्गेनिज्म बनाएंगे जो जिनके ऊपर आप पोलियो की वैक्सीन, बंदरों के ऊपर आप वैक्सीन टेस्ट करेंगे। केमिकल सेफ्टी, कोई भी शैम्पू में केमिकल पड़ना है, भाई केमिकल तो वैसे हर कोई हर हर चीज़ केमिकल ही है, क्या चीज़ है जो दुनिया में केमिकल नहीं है, लेकिन वो केमिकल की कितनी मात्रा टॉक्सिक हो जाएगी और कितनी मात्रा सेफ में जाएगी, क्योंकि अक्सर लोगों को ये गलत नोशन जाता है कि कोई भी केमिकल जो है वो कितनी भी मात्रा में कम क्यों ना हो वो गलत ही है। तो फिर इस मात्रा इस इस हिसाब से तो खाना भी गलत ही है, क्योंकि एक्स्ट्रा मात्रा में खाना भी तुम्हें नुकसान पहुंचाएगा, <laughs> एक्स्ट्रा मात्रा में पानी भी नुकसान पहुंचाएगा। तो केवल और केवल अमाउंट मैटर करता है, तो किसी भी चीज़ का वो क्या अमाउंट है जो आपको नुकसान पहुंचाएगा वो टेस्ट करते हैं हम इसे। हम क्या करते हैं, जो ऑर्गेनिज्म है उनको हम ज़्यादा सेंसिटिव बना देते हैं, we make them more sensitive to the toxic substance, जिससे कि कम टाइम के अंदर में हमें रिजल्ट मिल जाता है। अगला है ethical issues. Genetic engineering, recombinant DNA technology, stem cell biology, इन सबसे रिलेटेड एक जो सबसे डोमिनेंट पर पक्ष है वो है एथिकल इश्यूज़ का, कि हमको कितनी, हम कितना हस्तक्षेप करें इस पर्टिकुलर पूरे सिनेरियो में। इसके कई सारे एंगल हैं, इसके रिलीजियस एंगल भी हैं, इसके एथिकल, एथिकल के अंदर में भी रिलीजियस एंगल होना या लॉजिकल में कि भाई हमारी सोसाइटी पर या हमारे समाज पर इसका क्या असर होगा, कहाँ तक ये चीज़ करना जायज़ है। अगर आप कोई इस बीच, खैर चलो वो तो ज़्यादा डिटेल में हम चले जाएंगे, पहले एन सी ई आर टी ख़त्म करते हैं कि सम एथिकल स्टैंडर्ड तो हमें मेंटेन करने पड़ेंगे इस बात को समझने के लिए कि भैया हमको ऐसा तो है नहीं ना कि कुछ भी कर, कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जीव मात्र इन्वॉल्व है। तो ताकि हम केवल और केवल कभी ऐसा भी हो सकता है, मतलब आपको रेगुलेशन इसलिए भी बनाने पड़ सकते हैं तो कोई गलत इस्तेमाल ना करे उसका, इसलिए, और इसलिए भी कि कहीं हम ही सही इस्तेमाल करते करते कहीं गलत डायरेक्शन में ना चले जाएं कि वो चीज़ बाहर निकल करके उत्पात मचा दे, जिस चीज़ को हम लैब के अंदर, जो लैब के अंदर में ठीक बर्ताव कर रही थी। Morality of such issues, genetically modification of organism, अब पता नहीं है हमें, तो इसके लिए बड़ा धीरे धीरे और संयम के साथ, अब भाई उसकी ताकत है तो ताकत के साथ वो अगर गलत हाथों में पड़ जाती है या गलत तरीके से सामने आ जाती है तो उसके नुकसान भी उतने झेलने पड़ सकते हैं हमें। तो इसलिए अप्रूव जेनेटिक इंडियन गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी बनाई है जो इस बात को डिसाइड करेगी कि अम, क्या चीज़ किस तरीके की रिसर्च हो, किस तरीके के अम, अम, जो मॉडिफाइड क्रॉप है, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप या ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल किस तरीके से किया जाएगा ताकि आम इंसान, ताकि उसका जो किस तरीके से उसको पब्लिक सर्विस में इस्तेमाल किया जा सके।
कुछ कंपनीज हैं जो कि पेटेंट लेती हैं प्रोडक्ट्स पर ताकि कुछ सालों तक वो राज कर सकें उस चीज़ पर, लेकिन ये दायरा भी बड़ा अजीब सा ही है क्योंकि भाई हर चीज़ आपने तो नहीं बनाई है ना, मतलब कई चीज़ें होती हैं जो आप इन्वेंट करते हैं, लेकिन जब बात आ जाती है क्रॉप की तो उसमें आप कहाँ रुकेंगे कि आपने दुनिया का सबसे पुराना गेहूँ आपने बनाया था? जाहिर सी बात है नहीं। तो किस तरीके से पेटेंट जो है वो दिया जाएगा? तो कुछ बड़ी बड़ी कंपनियाँ जो हैं वो छोटे देशों की जो है वो जो क्रॉप वगैरह होती हैं उन पे पेटेंट ले लेती हैं। जैसे कि इंडिया के अंदर में तकरीबन आपका दो लाख वैरायटीज़ हैं राई, राइस के। बासमती राइस इंडिया के अंदर में कितना अलग है, सत्ताईस तरीके की डॉक्यूमेंट्री बासमती राइस जो है इंडिया के अंदर में उगते हैं। और उन्नीस सौ सत्तानवे के अंदर में अमेरिका की कंपनी ने जो है वो ले लिया इसका यूएस पेटेंट, और उसकी वजह से अगर इंडियंस अगर उसको बेचना चाहेंगे कहीं वो उनको मुसीबत होगी। तो फिर मतलब कि हमारे ही देश में आकर के हमारा ही बासमती का पेटेंट लेकर के अपने देश में हमें ही वो बेचने से रोक रहे हैं, तो ये तो भाई इसके लिए बड़ा ही शब्द है <laughs> वो आप समझ जाइए क्या है कि भाई ये तो बड़ी गलत बात हो जाएगी। तो आ, जो कि इंडियन इंडिया के अंदर में इतने सालों से चाहे बासमती हो, टर्मरिक हो, नीम हो, हम किसी भी देश की बात कर रहे हैं, चाइना हो, हर एक देश में जहाँ पर भी जो भी ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट या वेजिटेटिवली रिच जो सोसाइटीज़ होती हैं वहाँ पर आपको ट्राइबल कम्युनिटीज़ में देखने को मिल जाएगा। आप देखेंगे कि इंडियन में कितनी ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं जहाँ पर जो अगर चोट लग गई तो उनका वहाँ का लोकल प्लांट होता है जिसका पेस्ट बना करके लगाया जाता है और वो फ़ायदा पहुँचाता है, क्योंकि वो अलग अलग पेड़ को ट्राई किया गया है, वो केवल और केवल जिस पेड़ में फ़ायदा, वो नेचुरल सिलेक्शन की तरह वो काम किया है। तो हर्बल मेडिसिन, टर्मरिक, और उन्हीं से हम आज की तारीख में इन्हीं से और भी ज़्यादा प्यूरिफाई करके वो पर्टिकुलर चीज़ निकलवा लेते हैं। बायो बायोपायरेसी, बायोपायरेसी ही वही शब्द है कि भैया क्या करते हैं जो इंडस्ट्री, दो तरीके के देश हैं, एक इंडस्ट्रियलाइज्ड देश हैं जैसे यूएसए वगैरह जिसमें जिनमें बायोडाइवर्सिटी उतनी अच्छी नहीं है, और हमारे जैसे देश हैं जहाँ बायोडाइवर्सिटी अच्छी है तो उतने रिसोर्सेज उतने अच्छे नहीं हैं। तो वही है कि कुछ देश होते हैं जो बगैर कंपनसेशन दिए, बगैर पैसा दिए, बगैर इजाज़त लिए जो है इस्तेमाल करने लगते हैं उस देश की धरोहर का। उस देश की धरोहर ही है। इसके अलावा तो ये भाई रियलाइजेशन हुआ कि इनजस्टिस है, आपका कंपनसेशन भी ठीक से नहीं आ रहा है कहीं से भी, और सब कुछ नेशन ने तो हमारे कई देशों ने और हमारा देश ने भी इस अनऑथराइज्ड एक्सप्लॉयटेशन के खिलाफ जो है वो कानून बनाना शुरू किया है। जैसे कि इंडियन पार्लियामेंट ने सेकेंड अमेंडमेंट के दौरान इंडियन पेटेंट बिल को लागू किया है, जिसके दौरान इतना आसान नहीं भैया कोई भी बंदा आए और इंडिया के इस तरीके से पेटेंट लेकर के भाग जाए। ओके फाइनल, तो भाई प्लीज़ इसके एमसीक्यूज लगा लीजिएगा, मेक श्योर।